हेलो pokemon फैंस भाई लोग, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ही होंगे। तो भाई लोग आज का जो वीडियो है भाई बहुत ही अच्छे टॉपिक पे, वो है कि भाई यार तुम्हारे लिए कौन सा बेस्ट pokemon रहेगा सोलो मास्टर करने के लिए, क्योंकि यार बहुत सारे लोगों लोगों को भाई जो टीममेट नहीं मिलते मेरी तरह होते हैं भाई, उनको अकेले खेलना पड़ता है और अकेले ही भाई उनको पुश करना पड़ता है, तो उनको यार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है पुश करने में। तो यार मैं कुछ ऐसे pokemon सजेस्ट करने वाला हूँ जो कि भाई सोलो रैंक पुश में तुम्हें बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं और उनसे तुम यार पूरा गेम प्ले अकेले ही निकाल सकते हो। तो भाई इससे पहले कि यार मैं उन pokemon के बारे में बताऊं, यार तुम लोगों ने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और उसके बाद यार बेल आइकन को प्रेस ऑल पे कर देना। और भाई अगर वीडियो लाइक नहीं किया हो तो यार कर देना यार, इतना तो यार कर सकते हो यार, मैं तुम्हारे लिए इतनी अच्छी अच्छी वीडियोस लाता हूँ। तो तो भाई यार यहाँ पे मैं तुम्हें पांच pokemon बताने वाला हूँ जिससे यार तुम सोलो में यार ईजी रैंक पुश कर पाओगे। तो सबसे पहले मैं पाँचवें से बात करता हूँ, फिर अपन धीरे धीरे एक पर जाएंगे। तो यहाँ पे पाँच पे मैं रखता हूँ यार एप्सोल को। तो यार एप्सोल यार बहुत ही अंडररेटेड प्लेयर pokemon है, मतलब यार वो क्या है कि उसका बहुत ज़्यादा डैमेज होता है अगर वो बेक से मारता है तो, लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये हो जाती है कि अगर तुम्हें यार जंगल नहीं मिलेगा या फिर यार तुम्हें अगर अच्छे से गेन नहीं मिलेगा तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है सोलो करने में। लेकिन अगर तुम अच्छे से फार्म ले सकते हो, तुम्हें पता है कि यार फार्म किस तरीके से लेना है, और अगर तुम अपने pokemon को अच्छे से गेन करना जानते हो, क्योंकि यार स्पीड को यार जितना ज़्यादा तुम फार्म कराओगे ना यार उतना ही ज़्यादा फ़ायदा देगा। तो उसके बाद यार भाई जो एप्सोल होता है उसका साइको पंच बहुत ज़्यादा डैमेज देता है भाई, क्योंकि बंदों को जितना मतलब एप्सोल से तुम पीछे से मारोगे ना बंदों को उतना ही ज़्यादा डैमेज देगा, उतना ही भाई बहुत गंदा वाला डैमेज देता है। मतलब दो दो तीन तीन pokemon की अगर हाफ हाफ एचपी भी रहेगी ना तो भाई वो ऐसा निपटाएगा क्या ही बोलो। और उसका जो अल्टीमेट होता है वो तो भाई मतलब अनस्टॉपेबल होता है, जब भी यार आप उसका अल्टीमेट यूज़ करोगे तो कोई भी आपको नहीं रोक पाएगा और वो अल्टीमेट लगेगा ही लगेगा सामने वाले को। तो इसलिए यार भाई वो एप्सोल को बहुत ही ज़्यादा खास बना देता है। तो मेरे हिसाब से तो यार एप्सोल भी यार तुम ले सकते हो रैंक पुश के लिए। उसके बाद यार फोर्थ नंबर पे बात करता हूँ तो वो है टेलन फ्लेम। टेलन फ्लेम भी यार एक बहुत ही खतरनाक वाला pokemon है, क्योंकि यार टेलन फ्लेम का तुम्हें पता ही है वो फ्लाई जो है उसका मतलब उस टाइम पे यार मतलब जो आपको pokemon होता है अनस्टॉपेबल होता है भाई, इम्यून होता है, उस टाइम पे कोई नहीं मार सकता। फ्लाई करके आप बच के भी भाग सकते हो, फ्लाई करके आप भाई बंदों को डैमेज भी कर सकते हो, क्योंकि उसका जो एरिया डैमेज होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो भाई अगर एरिया में बंदे आ रहे हो तो भाई तुम बस फ्लाई करके उनके ऊपर कूद जाओ भाई, भाई मतलब बहुत ज़्यादा डैमेज देता है। उसके बाद यार उस pokemon की खास बात यह है कि उसका स्कोरिंग स्पीड काफ़ी तेज़ होता है, यानी अगर टेलन फ्लेम को यार आप यहाँ पे स्कोर शील्ड पे यूज़ करोगे तो यार वो बहुत जल्दी जल्दी स्कोर कर सकता है। और भाई स्कोरिंग ही तो सबसे खास होती है, जितना ज़्यादा आप स्कोर करोगे ना उतना ही भाई ज़्यादा अच्छा आपके लिए रहेगा। और लास्ट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो होता है वो होता है अपने को ज़ैपडोस चुराना।
क्योंकि सोलो में क्या होता है कि आप अधिकतर जो मैच रहोगे सेवेंटी परसेंट मैच आप हारते रहोगे, तो वहाँ पे आप ज़ैपडोस चुराने की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। तो वहाँ पे क्या रहेगा, जब आप फ्लाई करके जाओगे तो कोई भी बंदा आपको नहीं रोक पाएगा और टेलन फ्लेम यार इजी भाई ज़ैपडोस चुरा सकता है, बस आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। उसके बाद यार उसका अल्टीमेट भी बहुत ही अच्छा है जो भाई बंदों को दूर कर देता है, उसके बाद जाके आप ज़ैपडोस भी चुरा सकते हो। तो यार उसमें यार आपको थोड़ी सी स्ट्रेटेजी यूज़ करनी पड़ेगी, वो तो आपके ऊपर है आप उसको कैसे खेलते हो। लेकिन यार मेरे हिसाब से यार वो फोर्थ रैंक पे बहुत ही अच्छा pokemon है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ थ्री नंबर के pokemon की, जो है अपना यार विनासोर। अब यार विनासोर को तुम सोचोगे यार ये तो सबसे बेसिक pokemon है, सबसे पहले यही आया था, लेकिन भाई मैं तुम्हें बता देता हूँ कि विनासोर ये एक बेस्ट pokemon है जो कि भाई मल्टीपर मल्टीपल एनिमी को यार हैंडल कर सकता है। मतलब यार विनासोर आराम से चार बंदे भी अकेले पेल सकता है। हाँ तुम यकीन नहीं करोगे, लेकिन यार मैं खुद याद है मुझे इसकी पावर की, भाई मैं जब यूज़ करता हूँ ना इसे, देखो यार इस वाले गेम प्ले को ही देख लो तुम, ये मास्टर रैंक का गेम प्ले और इसमें यार विनासोर कितना मार रहा है। तो और इसका जो जो भाई अल्टी यूनाइट मूव जो रहता है ना इतनी जल्दी आता है, क्योंकि यार तुम जितने जल्दी जल्दी बंदे मारोगे ना उतना गंदा डैमेज करेगा। और इसका भाई जो पीटल डांस है उसका सीन ये है कि जितने बंदे पीटल डांस के अंदर रहते हैं उनको डैमेज भी मिलता है, और जितने जल्दी मतलब जितने ज़्यादा pokemon पीटल डांस के अंदर रहेगा नहीं भाई तुम्हारा गीगा टर्न उतनी जल्दी जल्दी आएगा। और गीगा टर्न से यार तुम सामने वाले की हेल्थ भी गिराओगे और ऊपर से खुद को हील भी करोगे, तो भाई तुम सोच लो यार कितना इम्यून हो जाता है। उसके बाद यार इसको फुल हील पे यूज़ करना, क्योंकि यार जब तुम वीनासोर को फुल हील वाले पोशन के साथ में भाई जो आइटम के साथ में अगर यूज़ करोगे ना तो यहाँ पे ये बिल्कुल भाई अनस्टॉपेबल हो जाता है। क्योंकि भाई सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि जो pokemon रहते हैं ना अपने, उनको यार दूसरे pokemon क्या करते हैं स्टन कर देते हैं। लेकिन यार जब भी आप यहाँ पे फुल हील यूज़ करके किसी पर अटैक करते हो तो वहाँ पे आप स्टन नहीं होते, आप पे किसी चीज़ का पॉइजन वगैरह का असर नहीं होता। तो उससे क्या रहेगा, आप आराम से अटैक कर पाओगे और बंदों को गंदा तरीके से पेल पाओगे। और उसके बाद जो सबसे खास चीज़ बनाता है इसके अल्टीमेट पावर, तो यूनाइट मूव इसका ऐसा है कि इसकी रेंज काफ़ी ज़्यादा है। यूनाइट मूव की रेंज तुम्हें पता ही है विनासोर की रेंज कितनी ज़्यादा होती है। ऊपर से विनासोर पीटल डांस के साथ स्पीड भागता है, तो अगर ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि ज़ैपडोस चुराने की ज़रूरत पड़ जाए तो भाई यूनाइट मूव से तुम इजी छुप के कहीं से भी भाई यूनाइट मूव लास्ट मूवमेंट पर डाल देना, बस ऐसा ज़ैपडोस चोरी होगा ना भाई सामने वालों को पता भी नहीं चलेगा कि भाई हुआ क्या है उनके साथ में। मैंने बहुत बार यार इससे ज़ैपडोस चोरी किया और बहुत ज़्यादा भाई इफेक्टिव है। तो मेरे हिसाब से अगर तुम विनासोर यूज़ करते हो तो यार मेरे को तो वन नंबर और टू नंबर की भी तुम्हें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसको यार यूज़ करना भी काफ़ी आसान है और भाई मल्टीपल फाइट में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। उसके बाद जो आता है भाई pokemon टू नंबर पे, वो आता है सबका फेवरेट है भाई, मतलब सब जानते हैं उसको pokemon को, वो है लुकारियो। अब तुम यार बोलोगे कि यार लुकारियो को यार तुमने फर्स्ट नंबर पे क्यों नहीं रखा, उसका मैं रीज़न मैं तुम्हें बता देता हूँ। क्योंकि यार लुकारियो का सीन ऐसा है कि यार जो मल्टीपल फाइट में रहती है उसमें तुम्हें फुल हील का ज़रूरत पड़ता ही है। अगर तुम फुल हील यूज़ नहीं करोगे तो लुकारियो को स्टन कर करके मार देंगे बंदे, क्योंकि लुकारियो की जो सबसे ज़्यादा खास पावर वो है भाई एक्सट्रीम स्पीड, और उसके लिए तुम्हें फुल हील की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे लुकारियो तो यार आराम से वन we four easy कर सकता है, वन we three भी कर सकता है। मतलब यार लुकारियो अगर एक बार तुमने मास्टर कर लिया तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है।
लेकिन उसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यार कि उसका जो यूनाइट मूव है यार उतना इतना ज़्यादा डैमेज नहीं देता, बस वो उसकी मूवमेंट और भाई जो उसके अटैक पावर को बढ़ा देता है। तो अगर ऐसी ज़रूरत पड़ गई कि भाई तुम्हें अगर वहाँ पे ज़ैपडोस चोरी करना पड़ जाए तो वहाँ पे यार तुम्हें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। लुकारियो से यार थोड़ा सा ज़ैपडोस चोरी करना बहुत ज़्यादा मुश्किल पड़ जाता है। तो ऐसी जगह पे यार मैंने उसको इस वजह से यहाँ पे रैंक पुश की कैटेगरी में टू नंबर पर रखा है। और भाई यार रैंक पुश में उसकी खास चीज़ ये बनाती है कि भाई उसको स्कोर शील्ड पे तुम यूज़ करोगे तो यार भाई वो उसका जो हेल्थ होता है बहुत ज़्यादा होता है। तो स्कोर शील्ड पे तो यार इतने जल्दी जल्दी पॉइंट डालेगा ना, मतलब दस पॉइंट बीस पॉइंट तो वो भाई तुम डाल ही देगा, पक्का डाल देगा, गारंटेड, उसको कोई नहीं रोक सकता। तो स्कोर जितना ज़्यादा करोगे लुकारियो से उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि तुम्हारी टीम जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। क्योंकि जित स्कोर आपने देखा होगा कई बार दस पंद्रह स्कोर से आप हार जाते हो, लेकिन आप शुरुआत से लीड में रहोगे तो यार वहाँ पर आपको एक मतलब प्रॉफिट हो सकता है। और जितने यार ज़्यादा तुम एनिमी के गोल तोड़ोगे तुम उतने ज़्यादा लीड करोगे, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छा इफेक्टिव रहता है लुकारियो। उसके बाद बात कर लेता हूँ, वो है अपना number one Pokemon rank pushing के लिए, वो है जरोरा, जो कि यार मैं भाई यूज़ करता हूँ। पर्सनली यार मेरे को जरोरा ज़्यादा अच्छा लगता है लुकारियो से। उसका यार मैं तुम्हें रीज़न बता देता हूँ। अब यहाँ पे यार काफ़ी लोग बोलेंगे यार जरोरा से ज़्यादा लुकारियो अच्छा, लेकिन भाई रैंक पुशिंग के लिए यार जरोरा ही ज़्यादा अच्छा है। वो क्यों है मैं अभी तुम्हें बहुत अच्छा रीज़न बताता हूँ। क्योंकि यार देखो जरोरा क्या है, एक स्पीड है, तुम्हें पता ही है वो बहुत जल्दी जल्दी फास्ट फास्ट कहीं भी जा सकता है। उसके बाद जो उसका तुम अगर डिस्चार्ज यूज़ करते हो तो एरिया डैमेज देता है। उसके बाद यार वोल्ट स्विच यूज़ करते हो तो अगर कोई बंदा तुम्हें अगर वहाँ पे डैमेज देता रहता है तो तुम वापस पुरानी पोजीशन पर जा सकते हो, यानी उससे आराम से तुम बच के भी डैमेज दे के बच के भी आ सकते हो। ये चीज़ तो तुम्हें पता ही है और मेरे गेम प्ले तुमने देखे होंगे। लेकिन जो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव वो है भाई उसका यूनाइट मूव। उसका यूनाइट मूव इतना ज़्यादा तगड़ा है कि भाई वो इतना गंदा ला डैमेज देता है एरिया में कि क्या ही बोलो। और उसके बाद जब वो मारता है तो अगर उसके यूनाइट मूव के अंदर तुम मारोगे बंदों को तो बहुत ज़्यादा डैमेज देगा। और सबसे ज़्यादा जो जरोरा का मैं यूज़ करने का बोल रहा हूँ रिंग पुशिंग के उसके इसलिए है क्योंकि लास्ट टाइम पे अगर आपको ज़ैपडोस चोरी करने की ज़रूरत पड़ती है, जो कि आपको ऑब्वियसली पड़ेगी पड़ेगी, तो वहाँ पे जो लास्ट की जो भाई थोड़ी सी जो एचपी बचती है ना भाई उसकी अपने ज़ैपडोस की, भाई वहाँ पे बस तुम कुछ मत करो, पीछे से जरोरा लेके आओ, जस्ट उसके ऊपर कूद के अल्टीमेट चला दो, मतलब उसका यूनाइट मूव चला दो, भाई पक्का तुम्हें ज़ैपडोस मिल जाएगा। मतलब यार मतलब मैं बोल लेता हूँ एट्टी परसेंट चांसेस है कि तुम्हें ज़ैपडोस उस टाइम पे मिल ही जाएगा। तुम आराम आराम से भाई वहाँ पे ज़ैपडोस चोरी कर लोगे उसके साथ जरोरा के साथ में। इसलिए यार और ज़ैपडोस अगर तुम्हें मिल गया तो यार टीम फाइट तो तुम जीत ही गए। तुम्हें पता ही है लास्ट टाइम पे यार टू एक्स गोल होते हैं, मतलब दुगने गोल होते हैं दो मिनट में। तो ज़ैपडोस मिल गया तो तुम्हारी भाई रैंडम टीम चाहे कितनी नूब हो भाई तुम जिता सकते हो। तो वहाँ पे यार भाई जो अपना जरोरा है भाई काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव पड़ जाता है। इसलिए यार मैं तो तुम्हें यही सजेस्ट करूँगा कि अगर तुम्हें जरोरा अच्छे से चलाना आता है तो भाई तुम उसे यूज़ करो। और लास्ट टाइम पे यार जो लास्ट के तीन मिनट होते हैं उसमें तुम अल्टीमेट बचा के रखो, उसके बाद यूज़ ही मत करो। बस तुम्हें यूज़ करना है तो क्या करना है, बस अपना ज़ैपडोस पे जाके यूज़ करना है, इतना सा ध्यान रखना है।
बाकी बस पूरा काम तुम्हारा हो जाएगा उसके साथ में। तो ये थे मैंने जो बेस्ट pokemon तुम्हें बताया रैंक पुशिंग के लिए। तो कैसे लगे यार तुम मुझे ज़रूर से बता देना कमेंट में।
और भाई कई बार यार ज़रूर स्टन।
हो जाता है जो उसके डिस्चार्ज की वजह से, तो उसके साथ यार तुम फुल हिल ये वाला यूज़ कर सकते हो आइटम, उससे यार भाई बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल हो जाता है ज़रूरा। और भाई तुम चाहो तो इजेक्ट बटन भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आपसे यार pokemon बचने का ट्राई करता है, आप डिस्चार्ज यूज़ करते हो तो वहाँ पे इजेक्ट बटन से आप उसका पीछा करके बस उसे ईजी मार सकते हो। तो भाई ये दोनों आइटम आप यूज़ कर सकते हो उसके साथ में, जो कि आप मेरा गेम प्ले देख के समझ जाओगे, मेरे गेम प्ले और देख सकते हो ज़रूरा के साथ में काफ़ी है। उसी से यार मैंने मास्टर रैंक लगाया था इसी, और मैंने भाई बहुत सारे pokemon भी यूज़ किए थे, विनासोर यूज़ किया था, उसके बाद डिफेंडर भी यूज़ किया है। तो इस तरीके के pokemon है। अगर आपको ये वीडियो बिल्कुल थोड़ी भी पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर देना जिनको भी आप मास्टर रैंक नहीं हो रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।